हेलो फ्रेंट्स मैं दीप्ती मेरे चनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे फ्रेंट्स क्या आप इन खुबसूरत फूलों को देखकर पहचान पा रही हैं कि यह किसके फूल है यह हैं मूली के फूल तो आज मैं आप सब के साथ में अपने टेरिस गार्डन में लगे कुछ विंटर सीजन के वेजिटेबल हार्वेस्ट करूंगी तो चलिए फिर सबजिया तोड़ते हैं तोड़ते नहीं है एक्चुली निकालते हैं क्योंकि आज मैं जो सबजिया निकालने वाली हूँ वो सारी सबजिया मिट्टी के अंदर से निकलने वाली हैं तो सबसे पहले चलिए इन मूलियों को निकाल लेते हैं, इनके पत्तों को आप देख सकते हैं, कितने हेल्दी और एकदम हरे हरे से हैं, इनकी भाजी भी बहुत अच्छे से बनेंगी, और ये देखिए मैं यहां से इस मूली को निकाल लेती हूँ, ये देखिए निकाल आई ह और एक एक करके मैं अब सारी मूलियों को निकाल लूँगी क्योंकि एक तो ये मूलियां तयार भी हो गई हैं और दूसरे अब इन थर्मा कोल के बॉक्स को खाली कर इन में अब कुछ गर्मी के सीजन वाली सबजियां उगाई जाएंगी मैंने आपको पुराने वीडियो में पहले ही बताया है कि हम अपने टेरिस गार्डन में थर्मा कोल के बड़े बड़े बॉक्स में स्वाल मिक्स्चर भरकर सबजियां उगाते हैं बहुत मज़ा आता है घर की सबजियां को हार्वेस्ट करने में वैसे मैं केवल इंपर हार्वेस्ट ही कर रही हूँ टेरिस गार्डन में सबजियों की देखभाल मेरे हस्बेंट करते हैं उन्हें सबजियां ग्रो करने में मज़ा आता है और मुझे फूल और और्नमेंटल प्लांट्स ग्रो करने में तो इस तरह से हमारे बगीचे में सभी तरह के प्लांट्स हुगाए जाते हैं और इस तरह से देखिए आपसे बाते करते हुए मैंने एक बॉस की सारी मूलियों को निकाल लिया है और इस तरह से देखिए एक एक करते हुए मैंने इतनी सारी मूलियों को निकाल लिया है और अब चलते हैं गाजर की ओर देखते हैं गाजर तयार हुए है और नहीं कुछ गाजर तो तयार हो गए हैं दिखाई दे रहे हैं तो अब इनको भी निकाल रहते हैं और ये मेरे हस्बन निकाल रहे हैं गाजर मूली जितने आसानी से निकल आती हैं मिट्टी से गाजर उतनी आसानी से नहीं निकलते इस तरह से टूट जाते हैं प्लांट इसके बारिक-बारिक से रूट्स मिट्टी को बहुत अच्छे तरीके से पकड़े रहते हैं मुझे इन सबजियों को निकालने में बहुत मज़ा आ रहा था इसलिए फिर से मैं इन गाजरों को निकालने लग गई और ये वह वाला गाजर है जिसका प्लांट तूट गया था विसको जमीन से खोथ कर निकालना पड़ेगा और देखिए हमने इतने सारे गाजर आज पूरा जंगल की तरह से था इसमें और अब निकालने के बाद ये पूरी तरह से खाली हो चुका है अब इसमें खाद वगेरा भरके फिर गर्मी वाली सबजियां लगाई जाएगी और अब ये हैं बीटूट बीटूट की पत्यों में आब देख सकते हैं बहुत कीडे खा चुके हैं बारिश जब हुई थी तब से इसमें कीडे लग गए थे और दवा स्प्रे करने के बावजूद भी ठीक नहीं हो रहे थे तो अब ये तयार भी हो चुके हैं चुकंदर तो इनको अब निकाल लेते हैं देखिए कितने अच्छे सा इसके चुकंदर निकल आए है इस बाक्स के सारे चुकंदर तो तयार नहीं हुए हैं कुछ देखिए इस तरह से छोटे-छोटे से भी हैं तो जो दिखाई दे रहे हैं कि अच्छे से हो गए उन्हीं को मैं निकाल रही हूँ बाकी जिनको देखके लग रहा है कि अभी वे तयार नहीं हुए हैं तो उनको मैं इसी box में छोड़ दूंगी जब वो बड़े होंगे तब फिर उनको निकालेंगे कुछ-कुछ beetroots की size और shape इतने अच्छे आए हैं उनको देखकर मन खूश हो जा रहा है कई बार क्या होता है तेड़े बेड़े इस तरह से भी निकलते हैं पर ये बिल्कुल सही size के और सही shape में निकले हैं तो देखकर बहुत अच्छा लग रहा है बाकी ये सारे plants में अभी तयार नहीं हुए हैं तो इनको मैं यही छोड़ रही हूँ बाद में फिर जब ये अच्छे से grow हो जाएंगे तब फिर इनको निकालेंगे और ये देखिए आज तो खुब सा सब्सक्षा हो गई बीटरूट भी हो गया गाजर भी हो गया मूली भी हो गया जितने मिट्टी के अंदर वाली सब्सक्राइब तर आज हमने सब हार्वेस्ट की और अब ये देखिए नहाद होके इतने खुबबसूरत से दिख रहे हैं कुछ बीटरूट तो खुब आपको कैसा लगा मेरे साथ में आज सबजियों का हार्वेस्ट करके आप जरूर बताईएगा और आप भी इस तरह से सबजियां उगाईए और इन्हें तोडिये और इनका स्वाद और हार्वेस्ट करने का मज़ा दोनों लीजी है तो फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में त